नेक्स्ट, इसी तरह जो impairment of the financial assets है, ये भी प्रोवाइड किया गया है IND AS में, लेकिन अभी हम फर्स्ट टाइम के एडॉप्शन में impairment of financial assets को हम फर्स्ट टाइम एडॉप्शन के टाइम पर impairment of the financial assets अभी नहीं करेंगे, अभी पुराने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से करेंगे। इसी तरह एम्बेडेड डेरिवेटिव्स, जो एम्बेडेड डेरिवेटिव्स हैं उन एम्बेडेड डेरिवेटिव्स को भी अभी हम पुराने हिसाब से ही करेंगे। इसी तरह गवर्नमेंट लोन को भी और एस्टिमेट्स, इन सब के लिए जो IND AS आए हैं, गवर्नमेंट लोन के लिए, एस्टिमेट्स के लिए, ये सारे प्रोविजन फर्स्ट टाइम एडॉप्शन में एप्लीकेबल नहीं होंगे। ओके, क्योंकि ये मैंडेटरी एक्सेप्शंस हैं। ओके, अब आप समझिए, आप समझ गए कुछ ऑप्शनल एक्सेप्शंस हैं, कुछ मैंडेटरी एक्सेप्शंस हैं। अब सर ये जो प्रीवियस ईयर फिगर होती हैं जिनको हम कंपैरेटिव्स कहते हैं, उनका क्या करेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, तो आपको ध्यान रखना है। तो उसके हिसाब से यदि हम देखेंगे तो IND AS की कैलकुलेशन हमें 1 अप्रैल 2015 से ही करनी पड़ेगी, क्योंकि जो कंपैरेटिव्स हैं, जो कंपैरेटिव इंफॉर्मेशंस हैं, यानी प्रीवियस ईयर्स की जो फिगर्स हैं, इनको भी जो प्रिपेयर और प्रेजेंट करना है, these are to be prepared and present as per Ind AS. First time of adoption of Ind AS के बाद में जो कंपैरेटिव इंफॉर्मेशन है, यानी प्रीवियस ईयर्स की जो फिगर्स हैं, इनको भी प्रिपेयर्ड एंड प्रेजेंट करना है कैसे है, एज पर IND AS।
अब इनकी जितनी भी एडजस्टमेंट होंगी ड्यू टू IND AS, इसका हम एडजस्टमेंट कहाँ से करेंगे? यानी जब हमने बैलेंस शीट की किसी भी आइटम की वैल्यूएशन कम ज़्यादा की तो जो भी प्रॉफिट और लॉस आया तो उसका एडजस्टमेंट हम करेंगे रिटेन्ड अर्निंग से। किससे करेंगे? रिटेन्ड अर्निंग से। रिटेन्ड अर्निंग से हम लोग तो रिटेन्ड अर्निंग यानी जो एग्जिस्टिंग रिटेन्ड अर्निंग होगी उससे एडजस्टमेंट करेंगे और उस एडजस्टमेंट के लिए जो भी रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनाएंगे इसके लिए क्या करेंगे? रिकंसिलेशन। जैसे आप बैंक रिकंसिलेशन बनाते हैं तो आप लेंगे profit as per GAAP plus ये एडजस्टमेंट प्लस ये एडजस्टमेंट माइनस ये एडजस्टमेंट माइनस ये adjustment, now profit as per that is retained earning यानी reserve, retained earning. Retained earning क्या होती है? जो भी रिजर्व एंड सरप्लस होता है, रिजर्व एंड सरप्लस, और यहाँ पे आ जाएगा reserve as per Ind AS। हाँ जी, बात कुछ समझ में आई? तो इसको रिकंसिलेशन बनाएंगे, profit as per adjustment due to Ind AS adjustment, और फिर आएगा एग्जिस्टिंग रिटेन अर्निंग। ओके, बात समझ में आ रही कि जब भी जो भी हमारी प्रेजेंटेशन होगी वो किस तरह होगी? जो भी प्रेजेंटेशन होगी वो प्रेजेंटेशन हमारी होगी IND AS के हिसाब से, और उसके लिए हम जो भी एडजस्टमेंट करेंगे उसके हम दिखाएंगे एज ए रिकंसिलिएशन। अब आ जाइए next, presentation of financial statement. यहाँ तक बात समझ में आई? हाँ सर, आ तो रही है बेटे, समझिए। और साथ ही जो नोट्स भी हमने दिए हैं उनको भी आप एक बार पढ़ें और समझें, आपको एक एक चीज़ क्लियर होगी। क्योंकि IND AS 101 में जो पहली बार हमें गैप से IND AS में जाना है तो हमें काफ़ी एडजस्टमेंट करनी है, लेकिन एडजस्टमेंट में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनमें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी आ सकती है, तो इसलिए उसके लिए ऑप्शनल एग्जेम्पशंस दी गई हैं तथा कुछ चीज़ों के अंदर मैनिपुलेशन हो सकता है या फाइनेंशियल एकदम ऑल टुगेदर फाइनेंशियल स्ट्रक्चर गड़बड़ा सकता है। इन सब चीज़ों के लिए मैंडेटरी एक्सेप्शंस प्रोवाइड की गई है। अब हमें ठीक है, तो ये आपने नोट कर लिया। अब हम आपको बताने जा रहे हैं प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट कि कैसे करेंगे। Presentation of financial statement under Ind AS 101। तो IND AS 101 है क्या, ये इसकी नंबरिंग कैसे हुई, इसका नाम क्या है, इसके अंदर कब से एप्लीकेबल है, कौन कौन सी कंपनियों पे एप्लीकेबल है, क्या क्या करना है, यानी यूएस गैप से IND AS पे जाना है, जाने में IND AS की प्रोविजंस में किस किस के अंदर ऑप्शनल एक्सेप्शंस है, कौन कौन सी मैंडेटरी एक्सेप्शंस है, एग्जेम्पशंस है, ये सब चीज़ें आपने पढ़ी। और उसके बाद में जो डिफरेंसेज आएंगे उन डिफरेंसेज के बाद में जो प्रॉफिट आएगा उसको एग्जिस्टिंग रिटेन अर्निंग से एडजस्ट करना है, और उसके लिए जिस तरह बैंक रिकंसिलेशन बनता है इसी तरह एग्जिस्टिंग एक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनता है। ये सब हमने आपको अभी तक बताया। अब हम बताने जा रहे हैं कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे प्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये बताइए जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जो प्रेजेंटेशन का पर्पज क्या होता है, उसका उद्देश्य क्या है? हाँ बताइए अंकित, आप बताइए। हाँ बताइए चांदनी, क्या होता है? बिल्कुल सही कहा, पर्पज क्या है कि जो यूजर्स हैं उनको सही इंफॉर्मेशन मिल सके, जिसके बेसिस पे वो इकोनॉमिक डिसीजन ले सकें, अप्रोप्रिएट डिसीजन ले सकें, शेयर होल्डर ये डिसीजन ले सकें, इस कंपनी के शेयर खरीदें, बेचें, सेल करें या ना करें। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इसके बेसिस पर डिसीजन ले सकते हैं, इनको लोन दें या ना दें। डिबेंचर ट्रस्टी डिसीजन ले सकते हैं, डिबेंचर का रिटेंशन कराएं या ना कराएं, डिबेंचर बेचें नहीं बेचें। गवर्नमेंट डिसीजन ले सकती है, बिजनेस कंटिन्यू रखें या ना रखें। Collaborator, joint venture partners decision ले सकते हैं। तो यानी जो डिफरेंट यूजर्स हैं उनके पर्पज के लिए ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर किए जाते हैं, जिससे कि वो इकोनॉमिक डिसीजन ले सकें। तो जो IND AS है वो भी प्रिस्क्राइब करता है प्रोसीजर। प्रिस्क्राइब क्या करता है, कैसे होगा प्रेजेंटेशन प्रिस्क्राइब करता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रिपेयर किए जाते हैं वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है इस तरह की बेसिस जिससे कि उनका कंपैरिजन हो सके। कंपैरिजन किससे हो सके? उनके अपने अकाउंट से, प्रीवियस ईयर्स के अकाउंट से, अदर कंसर्न के अकाउंट से, कंपैरेटिव कंपटीटर की कंपनियों से, उस ग्रुप की अलग कंपनियों से, उस सेक्टर की अलग कंपनियों से, सब जगह से कंपैरेटिव फिगर हो सके। इस काम के लिए एक प्रिस्क्राइब प्रोसीजर बताया जाए। ठीक है, तो ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है इसमें बहुत सारी चीज़ें जो पहले भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स में थी वही इसके अंदर भी है। क्या क्या गोइंग कंसर्न पे होने चाहिए। हाँ जी, तो क्या कहता है IND AS कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट इन सब ऑब्जेक्ट को जो प्रिस्क्राइब की जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं, ऑब्जेक्ट जो है इसका वो कंप्लाई करे। कंप्लाई किस क्या करे कि यूजर्स इसके बेसिस पे इकोनॉमिक डिसीजन ले सके। इस स्टेटमेंट के अंदर complete set of financial statement हो, गोइंग कंसर्न हो, मटेरियलिटी हो, ट्रू एंड फेयर हो। हाँ सर, ये तो हम बहुत शुरू से जब से अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं तब से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, तब से यही चीज़ पढ़ते आ रहे हैं। तो IND AS भी यही कहता है। तो वो क्या कहते हैं, जो भी मटेरियल आइटम्स हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट के, जो भी मटेरियल आइटम्स हैं वो सेपरेटली डिस्क्लोज किए जाए। क्या किया जाए? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जो भी मटेरियल आइटम्स हैं वो सेपरेटली डिस्क्लोज किए जाए। तो कुल मिला के IND AS भी वही कहता है जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कहता था कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होना चाहिए, कि वो कंपैरेटिव होना चाहिए जिसके बेसिस पे इकोनॉमिक डिसीजन ले सकें और जो उसके अंदर जो भी रिक्वायरमेंट है, जो स्ट्रक्चर है और जो मिनिमम कंटेंट चाहिए फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का वो कंटेन करते हो, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट गोइंग कंसर्न के बेसिस पे हो। उन कंडीशंस को छोड़कर जब कंपनी का मैनेजमेंट कंपनी को लिक्विडेट करना चाहता हो या कंपनी के ऑपरेशन बंद हो चुके हो या इसने ट्रेडिंग बंद कर दी हो और कोई रियलिस्टिक ऐसा अल्टरनेटिव नहीं हो कि कंपनी चल सके, ठीक है। और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमेशा एक्रूअल बेसिस पे होते हैं, तो वही जो प्रिंसिपल आपने पढ़े होंगे अकाउंटिंग प्रिंसिपल, एक्रूअल बेसिस, केवल कैश फ्लो को छोड़कर बाकी financial statement accrual basis of accounting पर होंगे और मिनिमम डिस्क्लोजर हो, ये सारा चीजें IND AS कहता है, ठीक है। लेकिन अब IND AS के अंदर क्या है कि अभी तक जो हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था और इसमें फर्क क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और इसमें जो फर्क है वो ये है कि हम लोग जो पहले बनाते थे सिंगल P&L account, ठीक है, अब जो P&L account जो हमारा बन रहा है इसके दो पार्ट हो रहे हैं। जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट अब हम जो बना रहे हैं इसके दो पार्ट हो रहे हैं।
पहले हो रहा है स्टेटमेंट ऑफ P&L और इसके बाद में इसी के अंदर दूसरा पार्ट है statement of OCI, other comprehensive income. Other comprehensive income वाला जो पार्ट है वो क्या है कि जो भी प्रॉफिट एंड लॉस जो कि वैल्यूएशन का डिफरेंसेज है, ये हम पढ़ेंगे ये IND AS 32, IND AS 107 and 109 में। जो फेयर वैल्यूएशन की वजह से जो डिफरेंसेज आ रहे हैं, ओके, यानी जो रिवैल्यूएशन के डिफरेंसेज हैं because of the fair valuation, वो इसके अंदर आएंगे। और जो कैश का ट्रांजैक्शंस का जो भी प्रॉफिट एंड लॉस है, यानी ये जो है प्रॉफिट एंड लॉस एक्रू हो चुका है या कैश में, ये जो है नोशनल प्रॉफिट एंड लॉस है, इसको अदर कंप्रीहेंसिव इनकम के अंदर डाल दिया गया है। तो सिंगल स्टेटमेंट बनेगा P&L का, लेकिन इसके दो पार्ट होंगे, ठीक है। साथ ही साथ जिस तरह अभी तक बैलेंस शीट भी प्रेजेंट की जाती है वो बैलेंस शीट प्रेजेंट किया जाएगा, और साथ ही साथ जो प्रीवियस ईयर की फिगर एज ए कंपैरेटिव्स साथ ही साथ सेम प्रोसीजर्स पर दी जाएंगी। ओके, तो IND AS क्या कहता है? IND AS ने बाकी सारी चीज़ें जो पहले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वाली हैं प्रेजेंटेशन में, एक तो प्रॉफिट एंड लॉस को टू हिस्सों में बांट दिया, साथ ही साथ उसने बात ये किया कि मटेरियल जितने भी आइटम्स हैं, ठीक है, जैसे रीस्ट्रक्चरिंग cost अलग से दिखानी है, ओके। उसके बाद में जो भी हमने राइट डाउन या राइट अप ऑफ इन्वेंट्री की है, इन्वेंट्री की cost का जो रिवैल्यूएशन किया है, write down और write up, that is to be disclosed separately.
PPE, plant, property and equipment separately दिखाना है। लिटिगेशन के एक्सपेंसेस सेपरेटली दिखाने हैं, यानी जो मटेरियल आइटम्स हैं इसी तरह इनका पीपीई अलग अलग दिखाना है, इनका gains and loss on sale of the property, ये सब मटेरियल आइटम है, that is to be disclose separately. उसके अलावा जिस तरह पुराना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड था, IND AS भी कहता है कि सब कुछ ट्रू एंड फेयर दिखाना है और साथ में कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर IND AS कहता है यदि जरूरी हो तो आप ट्रू एंड फेयर दिखाइए और कुछ with plus additional disclosure if need be, यदि कुछ एडिशनल डिस्क्लोजर की नीड है तो वो भी आप दिखाइए। ठीक है, तो ये हम आपको बता रहे थे IND AS 101 के बारे में। ठीक है, तो IND AS 101 हम कंटिन्यू करते हैं 5 मिनट के ब्रेक के बाद। Thank you.